आज मुझे पूरे विश्वास से लग रहा है कि निश्चित रुप से मैं इस चुनाओं में पाच लाख से जादा होटों से जीतूंगा। मैंने यह तै किया है कि जातिय वाद को घर से हका लो। मैं जातिय वाद नहीं करूगा। सामपरदाइक्ता नहीं करूँगा। सबका साथ, सबका विकास, सबका प्रयास यह जो मोदी जी ने कहा है उसी के नुसार चलूँगा। मुझे यह चिंता नहीं है कि मेरे लड़कों को रोजगार कैसे मिले है। मेरा कोई लड़का राजनीती में नहीं है। तुमको राजनीती में जाना है तो पोस्टर चिपकाओ, दिवालों पर रंग लगाओ और लोगों में जाओ। आपका ये प्रेम, आपका विश्वास। आज मुझे पूरे विश्वास से लग रहा है कि निश्चित रुप से मैं इस चुनाओं में पाच लाख से जादा होटों से जीतूंगा। इस शेयर में मेरी स्मूतिया है। इसी बस्ती में मुन्ना महाजन और उस समय हम सब युवा मिलके दिवार ओपर लिखने का काम करते थे। यहाँ एक इंपरेस्ट मिलकी दिवार थी। मैं याद कर रहा था कि उसके ओपर चुना लगाने का काम मैंने किया था क्योंकि मेरा हंड्रेटिंग बहुत खराब था। आप सब लोगों ने मुझे बहुत प्रेम दिया। यह जितने बातें बताई जा रही है। मैंने टनेस बनाए, एक्सप्रेस हाइवेज बनाई, बड़े-बड़े ब्रीज बनाए, गंगा पर ग्यारा ब्रीज बनाए, बनम्मपुत्रा पर बनाए, वर्ल के साथ रेकॉर्ड हुए, पर यह सब काम मैं इसी ले कर सका, कि आप लोगों ने मुझे जो प्रेम दिया, व अगर मैं नाकपुर में, अगर लोग सबा चुनाऊने जितता, तो मैं मंतरी नहीं बनता, और मंतरी नहीं बनता, तो आपके लिए काम कहां से करता, तो जो मैंने कुछ काम किया है उसका श्रेय मेरे सामने बैठेवे सभी कारे करता भाई और बैनों को है नाकपूर की जनता को है और इसलिए मैं दुनिया में कहीं भी जाता हूं तो नाकपूर को कभी भूलता नहीं हूँ न कभी भूलूँगा दस साल में इस खेत्र में जो काम मैंने मेरे द्वारा हुआ है पहली बार चुनाओ के लिए जनता को हिसाब देने के लिए उसकी टोटल की गई तो पहली बार मुझे ध्यान में आया कि इस दस साल में मैंने दस लाग करोड एक लाग करोड से ज़्यादा काम नाकूर लोकसवाक शेत्र में किया है एक लाग करोड पर आपके आशिरवाद से एक लाग करोड ये तो निजरील है अभी तो असलिप फिल्म शुरू होना और काम करेंगे और तुम्हारे हमारे सब के नाकपूर को दुनिया की पटल पर ले जाएंगे देश का अच्छे शहरों में नहीं तो दुनिया के अच्छे शहरों में नाकपूर लेकर जाएंगे ये मैं आपको बचन देता मुझे ये चिंता नहीं है कि मेरे लड़कों को रोजगार कैसे मिले मेरा कोई लड़का राजनीती में नहीं है और मैंने उनको कहा था कि मेरे पुण्णाई का उपयोग करके तुम राजनीती में जाओ मत तुमको राजनिती में जाना है तो पोस्टर चिपकाओ दिवालों पर रंग लगाओ और लोगों में जाओ मेरी विरासत मैंने किया हुआ काम अगर इसके उपर किसी का अधिकार है तो भारती जनता पार्टी के कारे करतों का अधिकार है वो मेरे वारसदार मैंने यह तै किया है कि जातियों आपको घर से हका लो नाकपूर शहर मेरा परिवार है आप सब मेरे हैं और मैं आपका हो मेरे आप कोई भी कैंसर हाट का रुगन हो कोई दिव्यांग हो मेरी माने मुझे बताया था कि तुम इनकी सेवा करते रहो तुमको को कोई कमी नहीं होगी परसो मैंने करिब 90 इलेक्ट्रिक पर चलने वाली ट्राइसिकल दिव्यांगों को दी जब मैं उनके पास गुलाब का फूल दे रहा था उनके आखों में आसू थे साड़े तीन सो लोगों को पैर लगा के दिये वो फुटबॉल गिलने लगे बुलेक चलने लगे मैंने मन में कहा कि सब कुछ मिल गया जात पंत धर्म भाषा चाहे दुनिया कुछ भी कहे जिसको देना है खोट दे एकादी के नारा जोगी तो कोई बात नहीं पर मैं जाती बाद नहीं करूगा सामप्रदाइक्ता नहीं करूँगा सबका साथ, सबका विकास, सबका प्रयास ये जो मोदी जी ने कहा है उसी के नुसार चलूँगा और कवाड़ी जी मैं आपको विश्वास देना चाहता हूँ कि बाबा सब अम्मेडकर जी दे दियावा सविदाल हमारा आत्मा है इस समाज से चुवा चूथ, अस्पुरुषता, जातियता, समूल लश्टकर करके समाज में समता, ममता, आर्थ, सोशल एक्वैलिटी प्रस्तापित करना ही है हमारा जीवन मिशन है इस पार्ट अप लाइप कन्विक्शन नो कम्प्रमेज सब्विदान बजलने का सवाल है नहीं उठता यह अपपरचार किया जाता है कि जिन लोगों ने 80 बार, इमर्जन्सी के समय सब्विदान को तोड़ने का काम किया वो हमारे बारे में अपपरचार करते है कि यह सब्विदान तोड़ेंगे आड़क्षन को रद्द करेंगे जब लोगों को कन्वींस नहीं कर सकते तो कन्फ्यूज करने की कोशिश करते है आप बिलकुल चिंता मत करिए मैं यह मानता होगी कोई भी व्यक्ति उसकी जात, पंत, धर्म, भाषा, सेक्स और पार्टी के कारण बड़ा नहीं होता व्यक्ति उसकी कार्य करतुत्वार गुनवत्ता से बड़ा होता है